हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग स्टोरी बताने जा रहा हूं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। गर्मी का मौसम था, तो दोस्तों मौसम के लिए हम लोग इट का यूज करते हैं, जैसे it was summer, it was winter, it is rainy season, it was rainy season. तो यहाँ पर लिखेंगे इट वॉज समर। धूप बहुत तेज थी, इसके लिए आप लिख सकते हैं the sun was extremely hot. The sun was extremely hot. दो यात्री एक धूल भरी सड़क पर जा रहे थे जिसके किनारे कोई पेड़ नहीं था। तो दोस्तों यहाँ पर है जा रहे थे, यानी कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। कौन जा रहे थे? दो यात्री, टू ट्रैवलर्स। तो यहाँ पर लिखेंगे टू ट्रैवलर्स, एक से अधिक है वर यूज करेंगे, वर गोइंग। एक धूल भरी सड़क पर, यहाँ पर आप अलोंग यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी रास्ता है और इसके साथ साथ चलते हैं या इसके साथ साथ कोई पेड़ भी है, तो आप अलोंग का यूज कर सकते हैं। Two travellers were going along a dusty road, जिसके किनारे कोई पेड़ नहीं था। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं that had no trees along its sides. Two travelers were going along a dusty road that had no trees along its sides. तपती धूप से बचने के लिए उन्होंने एक पेड़ देखा जिसकी बड़ी-बड़ी पत्तियां और छतरी की तरह फैली हुई शाखाएं थी। दोस्तों आप यहां पर लिख सकते हैं लुकिंग फॉर सम शेल्टर या फिर टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स from the hot sun, उन्होंने एक पेड़ देखा। They saw a tree, जिसकी बड़ी बड़ी पत्तियां और छतरी की तरह फैली हुई शाखाएं थी। आप यहां पर सीधे विद यूज कर सकते हैं। Big leaves and branches spread like an umbrella. दोस्तों यहाँ विद का मतलब हुआ वाला, जैसे पत्तियों वाला या फिर बड़ी बड़ी शाखाओं वाला पेड़। Looking for some shelter from the hot sun, they saw a tree with big leaves and branches spread like an umbrella. उन्होंने अपना सामान जमीन पर रख दिया और पेड़ की ठंडी घनी छांव में बैठ गए। तो यहाँ पर लिखेंगे दे, रखना का प्लेस भी होता है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं प्लेस्ड। आप पुट का भी यूज कर सकते हैं। अपना सामान, देयर बिलोंगिंग्स, यानी कि जिसके पास जो भी सामान है बिलोंगिंग्स कहलाता है। They placed their belongings on the ground and बैठ गए, तो सीट से सैट बन जाएगा वर्ब टू। पेड़ की ठंडी घनी छांव में, in the cool thick shade of the tree. दोस्तों छांव में, यहाँ पर आप में के लिए इन का यूज कर सकते हैं। आप किसी चीज़ के छांव में हैं तो इन का यूज कर सकते हैं। They placed their belongings on the ground and sat in the cool thick shade of the tree. कुछ देर आराम करने के बाद एक यात्री ने दूसरे से कहा। कुछ देर आराम करने के बाद, आफ्टर टेकिंग सम रेस्ट, एक यात्री ने दूसरे से कहा। One traveller said to the other.
After taking some rest one traveller said to the other, यह कैसा बेकार पेड़ है, इसमें कोई फल ही नहीं लगता। तो यहाँ पर लिखेंगे what a useless tree it is. यह एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। What a useless tree it is, इसमें कोई फल ही नहीं लगता। It bears no fruit. What a useless tree it is, it bears no fruits. यह सुनकर पेड़ को चुभन महसूस हुई और बरस पड़ा। बरस पड़ना किसी पर गुस्से में, इसके लिए आप ब्रस्ट आउट का यूज कर सकते हैं। इसका सभी फॉर्म ब्रस्ट ही होता है, ब्रस्टेड कभी नहीं होता है। यह सुनकर, हियरिंग दिस, पेड़ को चुभन महसूस हुई, सिंपल पास्ट टेंस में है। The tree felt pinched and burst out. Hearing this, the tree felt pinched and burst out. अरे कृतघ्न आत्मा, O ungrateful soul, O ungrateful soul, एक ओर तो तुम सूरज की तपती धूप से मेरी शीतल छाया में आश्रय ले रहे हो। On one hand you are taking shelter, सूरज की तपती धूप से, से के लिए फ्रॉम यूज करेंगे। The burning heat of the sun. O ungrateful soul, on one hand you are taking shelter from the burning heat of the sun, और दूसरी ओर तुम मुझे निकम्मा कह रहे हो। And on the other hand you are calling me useless. And on the other hand you are calling me useless. उठो और फिर से झुलसने के लिए इस जगह को तुरंत छोड़ दो। उठो यानी कि get up and leave the place immediately. फिर से झुलसने के लिए to be scorched once again. Get up and leave the place immediately to be scorched once again. दोस्तों स्कोर्च काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ब है और तपती गर्मी को स्कोर्चिंग हीट भी कहते हैं। स्कोर्च का अर्थ होता है झुलसना, जल जाना। आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। थोड़ा सा मेरा गला ख़राब है और मेरी तबीयत भी ख़राब है, फिर भी दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैंने आपके लिए काफ़ी मेहनत किया है और इससे पहले मैंने जितने भी वीडियोज़ बनाए हैं उन वीडियोज़ में भी मैंने काफ़ी मेहनत किया है, तो आप उन सभी वीडियोज़ को बारी बारी से ज़रूर देखेंगे। अभी थोड़ी सी तबीयत ख़राब है तो पहले वाले वीडियोज़ को ज़रूर देखेंगे। All right friends, thanks for watching, have a great day, enjoy yourself.